के माध्यम से मंत्री महोदय से पूछना चाहूंगा, क्या यह सही है कि एयर इंडिया के निजीकरण के बाद आरक्षित श्रेणी के कर्मचारियों के हितों को सुरक्षित रखने के लिए एक समिति का गठन किया गया था? यदि हाँ, तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कर्मचारियों सहित सभी स्थायी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति, अवकाश नकदीकरण, ग्रेच्युटी, कर्मचारी आवास और पदोन्नति और भर्ती के लिए आरक्षण के संबंध में क्या सुझाव दिए गए हैं? क्या इस समिति द्वारा दिए गए सुझावों पर अमल किया जा रहा है? यदि हाँ, तो इस संदर्भ में क्या नीतिगत निर्णय लिए गए हैं? धन्यवाद सर। मेरा दूसरा प्रश्न है, वर्ष 2007 में एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस का विलय हुआ था, जिसके बाद एक नई company National Aviation Company of India Limited बनाई गई और उस वक्त अनुसूचित जाति को 15% और अनुसूचित जनजाति को 7.5% का आरक्षण दिया जाता था। देश भर में एयर इंडिया के अंतर्गत ग्रुप ए से लेकर ग्रुप डी में लगभग 6127 अनुसूचित जाति के कर्मचारी एवं 2055 अनुसूचित जनजाति के कर्मचारी थे। माननीय सभापति महोदय, आपके माध्यम से मैं पूछना चाहूंगा मंत्री महोदय से कि एयर इंडिया के निजीकरण के पश्चात वर्तमान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के कितने अधिकारी और कर्मचारी एयर इंडिया में कार्यरत हैं एवं एयर इंडिया के निजीकरण के पश्चात अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के सामाजिक सुरक्षा और उनके रोजगार के संरक्षण के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए हैं? धन्यवाद।